ओम शांति। हम सबकी मीठी प्यारी जगदम्बा माँ, मीठी मम्मा का स्मृति मास शुरू हो चुका है और इस स्मृति मास में मम्मा की मीठी यादों को, मम्मा के चरित्रों को और मम्मा की शिक्षाओं को जीवन में लाने का हम सब अवश्य पुरुषार्थ करेंगे। तो जून मास के लिए हम सभी के लिए बेहद मधुबन घर से पत्र पुष्प आया है। सुनते हैं जून का पत्र पुष्प। टॉपिक है याद की विधि और धन की वृद्धि साथ साथ करने वाले कर्म योगी बनो। याद की विधि और धन की वृद्धि साथ साथ करने वाले कर्म योगी बनो। परम प्यारे अव्यक्त मूरत मात पिता बाप दादा के अति स्नेही, सदा हर कर्म योग युक्त, युक्ति युक्त और शक्ति युक्त करने वाले कर्म योगी सो सहज राजयोगी, निमित्त टीचर्स बहने तथा राजयोगी जीवन बनाने वाले सर्व देश विदेश के ब्राह्मण कुल भूषण बाबा के नूरे रतन, ईश्वरीय स्नेह संपन्न मधुर याद स्वीकार करना जी। की सभी ने प्यारे मधुबन घर से याद प्यार मधुरता संपन्न याद प्यार स्वीकार करना जी। बात समाचार। वर्तमान समय मधुबन बेहद घर की अलौकिक सेवाओं के समाचार तो आप सब सुनते देखते सदा आनंद का अनुभव कर रहे होंगे। बाबा कैसे अनेकानेक बच्चों को अपने बेहद घर में आकर्षित कर आध्यात्मिक शक्तियों का अनुभव करा रहे हैं। मधुबन के सभी स्थानों पर योग शिविर, योग भट्टियां तथा विंग्स के कार्यक्रम चल रहे हैं। समय प्रमाण मीठे बाबा का विशेष इशारा है कि बच्चे अब स्थूल कर्म, कर्म योगी के स्टेज में परिवर्तन करो। आप सिर्फ कर्म करने वाले नहीं हो, कर्म योगी हो। इसके लिए हर कर्म में सदा निमित्त मात्र का मंत्र व करणहार की स्मृति का संकल्प याद रहे। हम सब कौन हैं? करने वाले नहीं, कराने वाले कर्म योगी हैं। तो इसके लिए हर कर्म में सदा निमित्त मात्र का मंत्र रहे। मैं निमित्त हूँ और बाबा करा रहा है। करणहार की स्मृति का संकल्प याद रहे। शरीर के नाते से मैं आत्मा कर रही हूँ, लेकिन बेहद रूप में बाबा कराता है, मैं करती हूँ। करावनहार भूले नहीं।
इससे सदा निर्माण ही निर्माण करते रहेंगे। कोई भी कार्य करते यही स्मृति रहे कि यह कार्य ईश्वरीय सेवा अर्थ है, तो सदा हल्के बन खुशी खुशी से कर्म करने से कर्मयोगी सहज योगी बन जाएंगे। बोलो मीठे मीठे भाई बहनें, ऐसा ही अनुभव करते हो ना? कर्म करते धर्म अर्थात अपने जीवन की धारणाएं सदा याद रहती है ना? बाबा पूछ रहे हैं, कर्म करते धर्म को भूल तो नहीं जाते हो? पहले है धर्म, उसके पीछे है कर्म। जितने धर्म अर्थात धारणाओं में पक्के होंगे उतने कर्म श्रेष्ठ होंगे। वर्तमान समय साकार मुरलियों में बाप दादा हम बच्चों को विशेष इशारा दे रहे हैं। कितने दिनों से बाबा विशेष ये इशारा साकार मुरलियों में दे रहा है कि बच्चे सदा देही अभिमानी व अशरीरी स्थिति में रहने का अभ्यास करते रहो। ज्ञान की इस ऊंची मंजिल में अनेक प्रकार के उतराव चढ़ाव में बाबा के साथ और हाथ से मंजिल सदा सामने अनुभव होगी। जब लक्ष्य है कि हमें अपनी मंजिल पर पहुंचना ही है, तो कोई बड़े से बड़ी बात भी सामना करने भले आ जाए, उसमें हमें रुकना नहीं है। उसे साइड सीन समझ पार कर लेना है। बाबा कहते बच्चे सदा ध्यान रहे कि अब व्यर्थ संकल्पों का भी वार ना हो। विकल्प तो छोड़ दो, व्यर्थ संकल्प का भी वार ना हो। इसके लिए अंतर्मुखी एकांतवासी बन तपस्या करते चलो। निरंतर योगी निरंतर सेवाधारी बनने के लिए तीन बातें याद रखनी है। पहली, हम बाप दादा की छत्र छाया के नीचे हैं। बाबा का वरदानी हाथ हमारे सिर पर है, इसलिए माया का कोई भी वार हार नहीं खिला सकता। याद की ये छतरी सबसे बड़ी सेफ्टी का साधन है। बाप दादा की छत्र छाया, बाबा का वरदानी हाथ और साथ, और याद की छतरी, ये सबसे बड़ी सेफ्टी का साधन है। दूसरा, मैं आत्मा उस सर्वशक्तिवान बाप के साथ कंबाइंड हूँ। कभी निराकार रूप में बाबा के साथ कंबाइंड रूप का अनुभव करो, कभी आकारी रूप में बाप दादा के साथ कंबाइंड हो जाओ, तो उनकी मदद का सदा अनुभव होता रहेगा। तीसरा, करावनहार करा रहा है, मैं आत्मा निमित्त करनहार बन कर्म कर रही हूँ। यज्ञ सेवा का कोई भी श्रेष्ठ कार्य करते सदा यही स्मृति रहे कि मीठे बाबा ने करा लिया, कभी कर्तापन का भान न आए।
यज्ञ में अनेक प्रकार की सेवाएं होती है, साधारण भी होती है, विशेष भी होती है, लेकिन कभी ये भान ना आए, देखो मैंने किया, मेरे द्वारा ही ये कार्य हुआ, मैं नहीं होती तो इतना अच्छा नहीं होता। ये भान से मुक्त। बाबा ने करा लिया, बाबा कराने वाला है, तो कराने वाला करा रहा है, चलाने वाला चला रहा है। ये स्मृति निमित्त और निर्माण चित्त बना देगी। तो तीन बातें क्या हुई? एक तो बाप दादा की छत्र छाया, याद की छतरी के नीचे रहना है। दूसरा, मैं आत्मा सर्वशक्तिवान बाप के साथ कंबाइंड हूँ। और तीसरा, करावनहार करा रहा है, मैं निमित्त बनकर कर रही हूँ। बोलो अभी समय प्रमाण इन्हीं श्रेष्ठ स्मृतियों के साथ अच्छे से अच्छी स्थिति बनाते हुए उड़ती कला में उड़ रहे हो ना। अच्छा, आप सबका स्वास्थ्य ठीक होगा। सभी को बहुत बहुत याद। ईश्वरीय सेवा में बीके रतन मोहिनी दादी जी। तो हमें जून मास के लिए बहुत सुंदर प्रेरणाएं मिली, कैसे हम पुरुषार्थ में अपने आप को परिपक्व बनाएं। वैसे भी बाबा पिछले कई मुरलियों से आत्मिक दृष्टि, अशरीरी अवस्था, भाई भाई की रूहानी दृष्टि, वृत्ति, कृति, इन बातों पर बहुत ध्यान दिला रहे। तो हमें भी इतना ही गुह्य पुरुषार्थ करना है। अच्छा, ओम शांति।